Episode 32 Spellbound.
Episode की स्टार्टिंग में हमें एक कहानी दिखाई जाती है जहाँ पर एक wizard एक ड्रैगन से लड़ रहा होता है और उस wizard का नाम Malchior होता है और ड्रैगन का रोरेक। Wizard का स्पेल ड्रैगन पे काम नहीं करता है और जब ड्रैगन उसे मारने वाला होता है तभी क्राइम लड़ बचता है और वो कहानी Raven पढ़ रही थी। फिर जब सिटी में एक रोबोट का अटैक होता है, टाइटन्स वहां पर आते हैं, सब अपना कॉम्बो यूज करते हैं, रोबोट का ध्यान अपने ओर कर लेते हैं, लेकिन Raven फटाफट उस रोबोट को तहस नहस कर देती है और घर के लिए रवाना हो जाती है। फिर घर आकर वो पढ़ती है, लेकिन रॉबिन उसे डिस्टर्ब करने आ जाता है। वो Raven से पूछता है तुम ठीक हो? Raven कहती है हाँ। फिर वो दोबारा बुक पढ़ती है, लेकिन फिर से उसे कोई डिस्टर्ब करने आ जाता है। वो हमारी स्टार फायर होती है विद वियर हेयर कट। जब Raven को दोबारा डिस्टर्ब किया जाता है, Raven की सटक जाती है और वो बीस्ट बॉय एंड साइबो को अच्छा सुनाती है। बीस्ट बॉय Raven पे बहुत गुस्सा होता है कि तुम सारा दिन अपने आप को एक कमरे में बंद करी बैठी हो, तुम कितनी क्रीपी हो। Raven को ये बात बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती है, लेकिन Raven की बुक कहती है तुम क्रीपी नहीं हो और Raven शॉक्ड कि एक बुक कैसे बात कर सकती है, लेकिन वो हमारा wizard होता है जो कहता है जब मैंने ड्रैगन को इस बुक में कैद किया था मैं भी कैद हो गया था और मुझे हजारों सालों से किसी ऐसी की तलाश थी जो मुझे आजाद कराए और वो तुम ही हो Raven। वो Raven को कंफर्टेबल कराता है, उसे अच्छी बातें करता है और उसे स्पेशल फील कराता है। फिर अगले दिन बीस्ट बॉय सॉरी मांगने आता है, लेकिन Raven कहती है चला जा बीएसडी के, और बीस्ट बॉय सुनता है कि Raven किसी और के साथ गप्पे शप्पे मार रही है और Raven Malchior के साथ बातें करती है, उनका बहुत अच्छा मोमेंट बनता है और Raven एक स्पेल से Malchior को बाहर तो निकाल देती है, लेकिन अभी तक वो पूरा आजाद नहीं हुआ। Malchior कहता है Raven तुम मुझे आजाद कराओगी। वो Raven के साथ फ्लर्ट करता है ताकि उसका काम बन सके। वो ढेर सारी बुक्स देता है जिससे Raven स्पेल्स सीख सके। Raven बहुत स्पेशल फील करती है क्योंकि पहली बार उसे कोई ऐसा मिला जो उसके साथ नॉर्मली बात कर सके और उसे अच्छे से ट्रीट करे। फिर अगले दिन Raven अपने व्हाइट फॉर्म में आती है, बहुत खुश हुई और उसे पता लगता है कि बीस्ट बॉय ने उन दोनों की सारी बातें सुन ली थी और तभी क्राइम बचता है। वो वही रोबोट होता है, लेकिन अब उसके पास एक बच्ची है, मतलब टाइटन्स को अब उसके साथ ध्यान से लड़ना होगा। लेकिन Raven वहां पर आकर उस पर अटैक करती है। Raven के मुंह से बहुत अजीब सी डार्क पावर निकलती है जिसे सिर्फ रोबोट को ही नहीं बल्कि बच्ची को भी अफेक्ट होता है। Raven उसे कंट्रोल नहीं कर सकती, लेकिन टाइटन सिचुएशन को संभाल लेते हैं और Raven वहां से भाग जाती है और wizard पे गुस्सा होती है कि तुमने मुझे एक डार्क स्पेल सिखाया, लेकिन wizard उसे मैनिपुलेट करते हुए कहता है नहीं Raven, ये तुम्हारी असली पावर है, तुम अब अलोन नहीं हो इसलिए तुम ऐसा फील कर रही हो, लेकिन चिंता मत करो, मुझे आजाद कराओ और फिर मैं तुम्हारी हेल्प करूंगा। Raven वही करती है, लेकिन उसे ये पता चलता है कि Malchior wizard नहीं था, ड्रैगन था।
उसने उसे मैनिपुलेट किया ताकि वो आजाद हो पाए। और जब Raven को ये पता चलता है वो बहुत देर हो चुकी थी, वो ड्रैगन ऑलरेडी आजाद हो चुका था और टाइटन्स आते हैं और ड्रैगन को देख उनकी फटी आती है और जब ड्रैगन के पीछे चले जाते हैं, लेकिन Raven वहीं पर डिप्रेस्ड रहती है। सब ड्रैगन से लड़ते हैं लेकिन कोई भी उसका बाल भी बांका नहीं कर सकता। फिर Raven आती है और उसे लड़ती है, लेकिन ड्रैगन कहता है क्या तुम्हें लगता है कि तुम मेरे सिखाए हुए स्पेल से ही मुझे हरा पाओगी? Raven कहती है नहीं, लेकिन मैंने जादू के साथ और चीज भी सीखी है और वो है कर्स, और वो वही बुक होती है जिसे ड्रैगन पहली बार कैद किया गया था और Raven उसे दोबारा कैद कर लेती है और सब कुछ ठीक हो जाता है। लेकिन Raven अभी भी सैड होती है कि जिसने उसे थोड़ा स्पेशल फील कराया वो तो वही मतलब ही निकला, लेकिन बीस्ट बॉय आकर उसे कंफर्ट करता है ये तुम भले ही क्रीपी हो लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि तुम सारा दिन अपने आप को कमरे में बंद रखो, तुम्हारा भी हक है खुश होने का, अपनी फीलिंग्स को शेयर करने का। और Raven आकर उसे हक करती है और बैंड चोद मैं जा रहा हूँ, बाय बाय।